Stock market में investing कैसे स्टार्ट करें? अगर आप stock market में नए हो और आप इसमें investing स्टार्ट करना चाहते हो तो ये वीडियो आपके लिए है। हाय देयर, मेरा नाम है कृतिश और Trade Brains के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो बहुत सारे लोग सोचते हैं कि stock market में इन्वेस्ट करना बहुत ही डिफिकल्ट है। Stock market में सिर्फ वही इन्वेस्ट कर सकते हैं जिनके पास बहुत अच्छा फाइनेंस या बिजनेस का नॉलेज है, पर ऐसा नहीं है। इस वीडियो में हम इसे डीमिस्टिफाई करेंगे और ट्राई करेंगे डिस्कस करने का कि एक बिगनर जिसे कुछ भी नहीं पता है stock market के बारे में, वो कैसे स्टॉक्स में इन्वेस्ट कर सकता है और क्या-क्या इन्फॉर्मेशन या नॉलेज है जो उसे पता होना चाहिए। तो इसमें कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ जो हम डिस्कस करेंगे वो है सबसे पहले why invest in share market, कि share market में आपको क्यों इन्वेस्ट करना चाहिए। दूसरा की रिक्वायरमेंट, कि आपको इन्वेस्ट करने के लिए क्या-क्या चाहिए, क्या-क्या अकाउंट या फिर क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट है। थर्ड, कैपिटल रिक्वायरमेंट, अगर आप stock market में इन्वेस्ट करना चाहते हो, स्टॉक्स में इन्वेस्ट करना चाहते हो तो आपके पास कितना कैपिटल होना चाहिए। फोर्थ, वेयर टू इन्वेस्ट, कि आपको एग्जैक्टली कहाँ इन्वेस्ट करना है, कहाँ पे आप इन्वेस्ट करके प्रॉफिट बना सकते हो। और fifth, where to learn stock market, कि आप कहाँ से share market और या stock market के बारे में समझ सकते हो, पढ़ सकते हो। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला है why invest in share market, कि share market में हमें क्यों इन्वेस्ट करना चाहिए। तो अगर हम हिस्टोरिकली देखें तो stock market ने सबसे ज़्यादा रिटर्न दिया हुआ है compare to any other investment asset. या तो आप इसे एफडी से कंपेयर कर लीजिए, बॉन्ड से कंपेयर कर लीजिए, म्यूचुअल फंड से कंपेयर कर लीजिए जो एक टाइप का इक्विटी फंड ही हुआ होता है, या फिर आप गोल्ड से इन्वेस्ट कर लीजिए। आप किसी भी अगर इन्वेस्टमेंट असेट से कंपेयर करोगे तो share market ने एक ऐसा असेट है जिसने सबसे ज़्यादा रिटर्न दिया हुआ है। और यहाँ मैंने आपको निफ्टी की एक चार्ट भी बनाई हुई है, तो आप निफ्टी में आप देख सकते हो एक सिंपल चीज़ जो कोई भी यहाँ ऑब्जर्व कर, कर सकता है वो है कि अपवर्ड मूवमेंट। निफ्टी लगातार अपवर्ड मूवमेंट में जा रहा है सिंस इट्स इंसेप्शन। कुछ बीच में हिकअप्स आई हैं, कुछ टाइम में मार्केट नीचे गया है, but overall in the long term market always goes up. तो अगर आप इन्वेस्ट करते हो मार्केट में तो आप बहुत ही हाई रिटर्न्स ले सकते हो। Second, be a part of the growing economy. तो India एक बहुत ही फास्ट ग्रोइंग इकोनॉमी है और यहाँ पे कंपनीज बहुत ही फास्ट रेट से ग्रो हो रही है। अगर आप कुछ ऐसे असेट्स में इन्वेस्ट करते हो जिसमें ग्रोथ पोटेंशियल नहीं है, अगर आप एफडीज में इन्वेस्ट कर रहे हो, बॉन्ड्स में इन्वेस्ट कर रहे हो, तो वहाँ पे आपको एक फिक्स्ड या लिमिटेड रिटर्न्स ही पॉसिबल है। बट अगर आप share market में इन्वेस्ट करते हो तो यहाँ पे as much as company grows, जितनी कंपनीज ग्रो करती है या इकोनॉमी कर ग्रो करती है उस हिसाब से आपको रिटर्न मिल सकता है। मतलब यहाँ पे आप बहुत कंपनीज देख सकते हो जो पहले स्मॉल कैप होती है, फिर मिड कैप बनती है और लार्ज कैप बनती है, जो हज़ार करोड़ कम वैल्यूएशन से हंड्रेड थाउजेंड करोड़ वैल्यूएशन तक भी चली जाती है। तो यहाँ पे अगर आप ऐसी कंपनीज में इन्वेस्ट करते हो तो आपको पोटेंशियल मिलता है कि आप इकोनॉमी के साथ ग्रो कर सको और उस कंपनीज के साथ भी ग्रो कर सको। ऑन द अदर हैंड बाकी इन्वेस्टमेंट ऑप्शन में आपको ये अपॉर्चुनिटी नहीं मिलता है। और थर्ड है make your money work for you. तो अगर आप किस-, किसी भी कंपनी में इन्वेस्ट कर रहे हो, let's say ICICI bank, Reliance Industries, तो वहाँ पे बैठे हुए एम्प्लॉयज़, मैनेजर, मैनेजमेंट बहुत ही ज़्यादा हार्डवर्क करते हैं ताकि वो कंपनी ग्रो कर सके।
तो वहाँ यहाँ पे आपने सिर्फ अपना पैसा इन्वेस्ट किया हुआ है, यहाँ ना आप अपना टाइम दे रहे हो ना ना ही एक्टिवली उसमें पार्ट ले रहे हो, बट क्योंकि वहाँ के मैनेजमेंट, वहाँ के एम्प्लॉयज़ बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं और वो अगर कंपनी वो ग्रो होती है तो वो शेयर प्राइस भी ग्रो होगा और आपको भी बहुत अच्छा रिटर्न मिलेगा। तो यहाँ पे आप अपने पैसे से काम करवा सकते हो, पैसे से और भी ज़्यादा पैसा बना सकते हो। आपको बस ऐसी कंपनीज ढूंढनी आनी चाहिए जो आपको बहुत अच्छा रिटर्न दे सके या फिर जो बहुत अच्छा ग्रो कर सके फ्यूचर में। सो, इन सब रीजंस की वजह से आपको share market में इन्वेस्ट करना चाहिए। चलिए अब बात कर लेते हैं की रिक्वायरमेंट्स की। अगर आप share market में इन्वेस्ट करते हो तो आपके पास क्या-क्या होना चाहिए। तो सबसे पहले आपके पास एक डीमैट अकाउंट, ट्रेडिंग अकाउंट और बैंक अकाउंट होना चाहिए। तो डीमैट अकाउंट वो अकाउंट है जहां पे आपके सारे शेयर स्टोर होते हैं। तो लेट्स से आपने 50 शेयर्स किसी भी कंपनी का खरीदा हुआ है तो वो एक डीमैटरियलाइज्ड फॉर्म मतलब इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में उस डीमैट अकाउंट में स्टोर होगा। तो आपके पास हमेशा एक डीमैट अकाउंट होना ही चाहिए। प्रीवियसली 10-15 साल पहले पेपर सर्टिफिकेट्स मिलता था, मतलब शेयर सर्टिफिकेट मिलता था जो लोग रखते थे। अब पेपर सर्टिफिकेट नहीं मिलता है, अब सारा डीमैटरियलाइज्ड और इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में डीमैट अकाउंट में स्टोर होता है। सेकंड, ट्रेडिंग अकाउंट। तो ट्रेडिंग अकाउंट वो अकाउंट है जहां से आप ऑर्डर प्लेस कर सकते हो। तो आपको कुछ भी ट्रेड करना है, कुछ भी स्टॉक्स को बाई करना है या सेल करना है, तो इसके लिए आपको ट्रेडिंग अकाउंट की जरूरत होती है। और most of the brokers trading account और डीमैट अकाउंट एक साथ देते हैं, आपको टू इन वन अकाउंट मिल जाता है। और तीसरा है कि आपके पास बैंक अकाउंट होना चाहिए। तो बैंक अकाउंट बेसिकली वैसा अकाउंट है जिससे आपको अपने डीमैट और ट्रेडिंग से लिंक करना है। जब भी आपको कुछ भी स्टॉक्स खरीदना है तो आपको बैंक अकाउंट से अपने ट्रेडिंग अकाउंट में वो कैपिटल ट्रांसफर करना होगा ताकि आप बाई कर सको। और जब भी आप किसी शेयर को सेल करते हो, प्रॉफिट बुक करते हो, तो सेम अकाउंट अपने बैंक अकाउंट में ले सकते हो। अगर आपके पास ये तीनों अकाउंट नहीं है तो आपको कुछ डॉक्यूमेंट्स चाहिए ये ओपन करने के लिए, जैसे पैन कार्ड, आधार कार्ड। अगर ये दो नहीं है तो आपको कुछ और एड्रेस प्रूफ चाहिए होता है। और most of the stock brokers की में अब ऑनलाइन प्रोसेस है, मतलब आप ऑनलाइन अपना अकाउंट खोल सकते हो, विद इन वन डेज ये अकाउंट खुल जाता है। तीसरा, अकाउंट ओपनिंग चार्ज। तो बहुत सारे ब्रोकर फ्री में अकाउंट ओपनिंग ऑफर करते हैं, मतलब आपको ये ट्रेडिंग और डीमैट अकाउंट ओपन करने के लिए कुछ भी अकाउंट रुपया नहीं देने हैं। कुछ ब्रोकर्स, टॉप ब्रोकर्स आपको 200 से 300 रुपया भी चार्ज कर सकते हैं, लेकिन ये वन टाइम चार्ज है, आपको एक बार ये अमाउंट देना है, उसके बाद आपको ये अमाउंट देने की ज़रूरत नहीं होती है। लेकिन हाँ, अगर आप क्वालिटी पे जाना चाहते हो, अगर आप बहुत ही हाई क्वालिटी ब्रोकर में ट्रेड करना चाहते हो जिसमें कभी लैग ना हो या फिर कभी वो फंसे नहीं, तो 200-300 रुपये चलता है वहाँ पे करना। चौथा है ब्रोकरेज, कि अगर आप ट्रेड कर रहे हो तो उसमें कितना चार्ज लगता है। तो अगर आप किसी भी डिस्काउंट ब्रोकर में अपना अकाउंट खोलते हो, लेट्स से जीरोधा, एंजल ब्रोकिंग, धन, किसी भी डिस्काउंट ब्रोकर में, तो वहां पे आपको डिलीवरी मतलब लॉन्ग टर्म ट्रेड्स के लिए एक भी रुपये ब्रोकरेज नहीं देना है, जीरो ब्रोकरेज देना है। मतलब अगर आज आप अगर आप स्टॉक खरीद रहे हो, उसे 3 दिन, 4 दिन, एक सप्ताह बाद बेच रहे हो, तो यहाँ पे आपको कोई भी ब्रोकरेज चार्ज इन्वॉल्व नहीं होता है। लेकिन आपके डीमैट अकाउंट के साथ आपको एक एएमसी देना पड़ता है, मतलब अकाउंट मेंटेनेंस चार्ज। तो जैसे आप अगर बैंक अकाउंट रखते हो या फिर क्रेडिट कार्ड रखते हो तो वहाँ पे भी आपको एक मेंटेनेंस चार्ज देना होता है एनुअली।
वैसे ही डीमैट अकाउंट में भी आपको एक मेंटेनेंस चार्ज देना होता है। ब्रोकर टू ब्रोकर ये डिपेंड करता है, वेरी करता है कि कोई ब्रोकर आपको 200 एएमसी मांग सकता है, कोई 300 मांग सकता है, लेकिन ये एनुअल मेंटेनेंस चार्ज है, हर साल आपको इतना अमाउंट देना ही होगा। तो फाइनली आपको ये अकाउंट्स होने चाहिए। अगर आप Stock market में नए हो तो कुछ अच्छे ब्रोकर्स जो हम रिकमेंड करेंगे जहां आप ओपन कर सकते हो, वो या तो आप जीरोधा पे जा सकते हो जो India का सबसे बड़ा स्टॉक ब्रोकर है, या फिर आप एंजल वन में भी खोल सकते हो। एंजल वन में करंटली अकाउंट ओपनिंग फ्री है, आपको फ्री में ही वहाँ अकाउंट खुल जाता है। दोनों ही ब्रोकर्स के लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में ऐड कर लिया है, आप डायरेक्टली उस लिंक पे क्लिक करके अकाउंट ओपन कर सकते हो। चलिए अब आगे बात करते हैं कैपिटल रिक्वायरमेंट कि अगर आप Share Market में ट्रेड करना चाहते हो तो आपको कितना कैपिटल होना चाहिए, कितना अमाउंट होना चाहिए। तो बेसिकली आपको दो से पाँच हज़ार तो होना ही चाहिए अगर आप स्टॉक्स पर इन्वेस्ट करना चाहते हो। तो यहाँ हमने कुछ लिस्ट बना दिया है India की सबसे बिगेस्ट टेन लार्जेस्ट कंपनीज जो Share Market में ट्रेड हो रही है। तो यहाँ आप देख सकते हो रिलायंस इंडस्ट्रीज, इसका शेयर प्राइस करीब पच्चीस सौ रुपये पे चल रहा है। तो जनरली आप जब भी शेयर्स में खरीदते हो तो कम से कम आपको एक शेयर तो खरीदना ही है। तो अगर आप रिलायंस के एक शेयर खरीदना चाहते हो तो आपको पच्चीस सौ रुपये देना पड़ेगा। आप टीसीएस देखो तो उसका शेयर प्राइस अराउंड बत्तीस सौ रुपये चल रहा है। H D F C bank around सोलह सौ पे चल रहा है। आई सी आई सी आई बैंक अराउंड नौ सौ पच्चीस रुपये पे चल रहा है। तो यहाँ आप सारे लिस्ट देख सकते हो। तो आपको अगर एक भी शेयर खरीदना है तो आपको उतना शेयर प्राइस अमाउंट पे करना होगा। तो generally as a beginner we will recommend कि आप दो हज़ार पाँच हज़ार से स्टार्ट कर सकते हो। इस अमाउंट से आप एक या दो स्टॉक खरीद सकते हो अपनी फेवरेट कंपनीज का। जैसे जैसे आपको और नॉलेज होता है, जैसे जैसे आपका और एक्सपीरियंस बढ़ता है, तब आप अपने ट्रेडिंग अकाउंट में कैपिटल इंक्रीज कर सकते हो और, और भी होल्डिंग्स बढ़ा सकते हो और भी स्टॉक्स इंक्रीज कर सकते हो। पर हाँ, अगर आप इससे कम अमाउंट में जाते हो तो ऐसा हो सकता है कि बहुत बार आप वो स्टॉक नहीं खरीद सको अगर उसका शेयर वैल्यू बहुत ही हाई है। फन फैक्ट, India में जो सबसे एक्सपेंसिव शेयर है उसका नाम है एमआरएफ और उसका एक शेयर अराउंड वन लाख रुपीज़ का है। मतलब अगर आपको एक शेयर खरीदना है एमआरएफ का तो आपके पास एटलीस्ट वन लाख रुपीज़ तो होना ही चाहिए। फ्यू मोर थिंग्स कि बहुत सारे कंपनीज India में ट्रेड होते हैं जिनका शेयर प्राइस हंड्रेड रुपीज़ से भी कम है, सौ रुपये मतलब नब्बे रुपये अस्सी रुपये उस पर भी ट्रेड करते हैं और वहाँ पे भी आप चाहो तो सिर्फ एक, एक शेयर भी खरीद सकते हो। बट बेसिकली मैंने आपको एक जिस्ट दिखा दिया, एक ब्रीफ दिखा दिया कि इतना तो most of the biggest companies कौन से शेयर प्राइस पे ट्रेड करते हैं। अब नेक्स्ट है वेयर टू इन्वेस्ट, कहाँ इन्वेस्ट किया जाए। तो बेसिकली अगर आपके पास डीमैट और ट्रेडिंग अकाउंट है तो आप इंडियन स्टॉक एक्सचेंज पे लिस्टेड कोई भी कंपनी में इन्वेस्ट कर सकते हो। तो एनएसई और बीएसई जो India के स्टॉक एक्सचेंज है वहाँ पे चार हज़ार से भी ज़्यादा लिस्टेड कंपनीज हैं, मतलब चार हज़ार से भी ज़्यादा कंपनीज है जो ट्रेड कर रहे हैं और जिनके शेयर और जिनके स्टॉक्स आप खरीद सकते हो। बट फॉर beginners, अगर आप जस्ट स्टार्ट कर रहे हो Share Market में, अभी आपने जस्ट अपना पहला ही कदम रखा है, तो हम रिकमेंड करेंगे कि आप large cap companies, blue chip companies में इन्वेस्ट करना स्टार्ट करें। तो ये ऐसी कंपनीज होती हैं जो बहुत लार्ज होती हैं, बहुत दिनों से स्टैब्लिश्ड होती हैं और इन्होंने बहुत अच्छा मार्केट में रिटर्न्स कंटिन्यूसली दिया हुआ होता है और इसमें रिस्क भी कंपेरेटिवली बहुत ही सेफर होता है। मतलब यहाँ पे आप अगर आप स्मॉल कैप कंपनीज में कर रहे हो, छोटी कंपनीज में कर रहे हो, तो वहाँ पे रिस्क बहुत ज़्यादा हाई होता है, क्योंकि हो सकता है कि दो साल तीन साल के बाद वो बैंकरप्ट होके बंद हो जाए।
बट ये सारी कंपनीज में शेयर प्राइस बीस परसेंट, तीस परसेंट, चालीस परसेंट गिरना बहुत ही डिफिकल्ट होता है। तो इनिशियली हम आपको रिकमेंड करेंगे कि आप ब्लू चिप कंपनी से करना स्टार्ट करो और ग्रेजुअली आप मे बी मिड कैप और स्मॉल कैप में भी इन्वेस्ट कर सकते हो। और एक और ऑप्शन जो जिससे आप रिस्क को रिड्यूस कर सकते हो वो है डाइवर्सिफाई करना। अगर आप इन्वेस्ट करने वाले हो एक लाख रुपए तो दस दस हज़ार आप दस डिफरेंट स्टॉक्स में इन्वेस्ट कर दो। एक आप बैंकिंग में डाल सकते हो, एक फार्मा में डाल सकते हो, एक टायर्स कंपनी में डाल सकते हो। तो यहाँ पे आपका रिस्क रिड्यूस हो जाएगा, क्योंकि अगर मे बी बैंकिंग का स्टॉक अच्छा नहीं कर रहा है, स्टिल अगर ऑटो की कंपनी अच्छी परफॉर्म कर रही है तो वहाँ पे आपका रिड्यूस रिस्क रिड्यूस हो जाएगा। जब एक कंपनी नहीं परफॉर्म करेगी अच्छी तो आपका मैक्सिमम लॉस दस हज़ार रुपये ही होगा उस शेयर में। लेकिन जो कंपनीज अच्छी परफॉर्म कर रही है, अगर आपने दस हज़ार इन्वेस्टमेंट किया है तो दस से बीस हज़ार, तीस हज़ार, चालीस हज़ार कुछ भी जा सकता है। तो यहाँ पे डाइवर्सिफाई कर से करके आप अपना रिस्क रिड्यूस कर सकते हो। तो चलिए मैं आपको एक स्मॉल डेमो भी दे देता हूँ कि आप कहाँ से ब्लू चिप कंपनीज ढूंढ सकते हो। तो इसके लिए हम Trade Brains Portal का यूज़ करेंगे। तो आपको Trade Brains Portal को यूज़ करने के लिए portal dot Trade Brains dot in पे जाना है और नेक्स्ट आपको क्या करना है कि यहाँ पे स्क्रीनर पे चले जाना है। तो अगर आप स्क्रीनर पे जाओगे तो आपको यहाँ पे India में लिस्टेड जितनी भी कंपनीज है उसकी लिस्ट मिल जाएगी। बट हाँ, जैसे मैंने बताया कि beginners को जनरली ब्लू चिप कंपनी से investing start करना चाहिए, तो आप नीचे जा सकते हो और यहाँ ब्लू चिप पे क्लिक कर सकते हो। तो एक बार अगर आपने ब्लू चिप पे क्लिक कर दिया तो आपको list of blue chip companies मिल जाएगी, बड़ी कंपनीज, मैच्योर कंपनीज जो बहुत ही अच्छा परफॉर्म कर रही है। तो यहाँ से आप अपना लिस्ट सेलेक्ट कर सकते हो, ऐसी कंपनी सेलेक्ट कर सकते हो जो आपको अच्छा रिटर्न दे सके। अगर आपको कंपनी के बारे में और भी जानना है, उसकी फाइनेंशियल्स देखनी है, जैसे profit and loss statement, balance sheet, तो वो भी आप चेक कर सकते हो। कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको हमेशा देखना चाहिए वो इसकी प्रॉफिटेबिलिटी, कि उसकी प्रॉफिट्स कैसे ग्रो हो रही है ईयर ऑन ईयर, जो उसके प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट में आप देख सकते हो, और उसकी डेप्ट उस कंपनी में कितना ज़्यादा चल रहा है। तो बेसिकली आपको यहाँ पे ब्लू चिप कंपनीज की टोटल लिस्ट मिल जाएगी और यहाँ से आप investing start कर सकते हो। और अगर आपको ये भी ढूंढना है कि बेस्ट कंपनीज कैसे ढूंढे चार हज़ार कंपनीज में से, तो हमने प्रीवियसली एक, एक वीडियो बना रखा है कि आप कैसे स्टॉक स्क्रीनिंग कर सकते हो Trade Brains Portal की यूज़ से, तो आप वो वीडियो भी देख सकते हो, उससे आपको समझ में आ जाएगा कि आप चार हज़ार में से कुछ अच्छी कंपनीज कैसे ढूंढ सकते हो investing के लिए। चलिए फाइनली डिस्कस करते हैं कि what and where to learn, कि अगर आप मार्केट में सक्सेसफुल होना चाहते हो तो आपको क्या-क्या सीखना चाहिए और कहाँ पे आप सीख सकते हो। तो अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हो, आप लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हो और अच्छा वेल्थ बनाना चाहते हो, तो आपको फंडामेंटल एनालिसिस आना चाहिए। तो फंडामेंटल एनालिसिस बेसिकली होता है कि आप overall end to end analysis कर रहे हो कि कंपनी कैसे कर रही है, वो इकोनॉमी कैसे, वो इंडस्ट्री कैसे परफॉर्म कर रही है, इकोनॉमी कैसे परफॉर्म कर रही है, कंपनी का फ्यूचर ग्रोथ एस्पेक्ट क्या है, मैनेजमेंट क्या है। तो ये एक ओवरऑल एनालिसिस है कंपनी की। और आपको अगर लॉन्ग टर्म में इन्वेस्ट करना है तो आपको फंडामेंटल एनालिसिस करना आना ही चाहिए। इसके अलावा आपको अच्छी नॉलेज होनी चाहिए फाइनेंशियल रेशियोज एंड स्टेटमेंट्स की, कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स पढ़ने का, कि बैलेंस शीट कैसे काम करता है, प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट कैसे काम करता है, कैश फ्लो स्टेटमेंट कैसे काम करता है। इसके अलावा वैल्यूएशन पे भी कि अभी आप जिस भाव पे खरीद रहे हो, कि जिस प्राइस पे खरीद रहे हो, क्या वो ओवर वैल्यूड है या अंडर वैल्यूड है, तो ये सब चीज़ भी आपको आना चाहिए। ये सब सीखने के लिए कुछ रिकमेंडेड बुक्स जो आप पढ़ सकते हो वो है One Up on the Wall Street by Peter Lynch. ये एक Peter Lynch एक फंड मैनेजर थे, इनकी भी बुक बहुत ही अच्छी है जो beginners के लिए बहुत स्क्रैच से आप सीख सकते हो। सेकेंड है a little book of value investing, third है द Intelligent Investor, फोर्थ है common stocks and uncommon profit. तो ये सारे बुक्स की डिस्क्रिप्शन भी हम डिटेल्स में डाल देंगे, आप उसे पढ़ सकते हो। पर ये कुछ अच्छी बुक है जिससे आप अपनी बेस या फंडामेंटल्स क्रिएट कर सकते हो। इसके अलावा कुछ और भी सोर्सेज हैं जहाँ से आप लर्न कर सकते हो, जैसे यूट्यूब वीडियोस। तो Trade Brains पे भी बहुत सारे वीडियोस हैं। इवन फंडामेंटल एनालिसिस की हमने एक इन डेप्थ वीडियो बनाई हुई है कि आप फंडामेंटल एनालिसिस कैसे कर सकते हो। इसके अलावा आप कोर्सेज, वेबिनार्स, सेमिनार्स इसमें भी इनरोल करके सीख सकते हो। और फिफ्थ एंड फाइनल, अगर आपको ये सब चीज़ सीखना है तो आप हमारे प्लेटफॉर्म FinGrad पे भी जा सकते हो। इसकी लिंक है ज्वाइन FinGrad डॉट कॉम। तो FinGrad पे हमारे पास 65 से ज़्यादा कोर्सेज एंड वेबिनार्स अवेलेबल है और यहाँ पे स्क्रैच से सी investing और trading सीख सकते हो। आपको जो भी सीखना है, फंडामेंटल एनालिसिस, टेक्निकल एनालिसिस, सबके कोर्सेज अवेलेबल है and that too made by experts. तो यहाँ पे मेरी भी एक कोर्स अवेलेबल है जो आप, जिसमें आप इनरोल करके सीख सकते हो, stock market investing master class. यहाँ पे मैंने इन डेप्थ समझाया है कि beginners कैसे stock market में इंटर कर सकते हैं और कुछ अच्छे स्टॉक्स ढूंढ सकते हैं जिनसे उन्हें बहुत अच्छी प्रॉफिट मिल सके। So that's all for today. I hope आपको ये वीडियो पसंद आया हो और आपने सीखा हो कि beginners stock market में कैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं और पैसा बना सकते हैं। तो जैसे हमने बताया कि सबसे जब बड़ी रिक्वायरमेंट जो हर इन्वेस्टर को होती है वो एक डीमैट एंड ट्रेडिंग अकाउंट है। तो आपको सबसे पहले अपना डीमैट एंड trading account setup करना है। उसके बाद आप blue chip companies, large cap companies से इन्वेस्ट करना स्टार्ट कर सकते हो। ये बहुत ही कंपेरेटिवली सेफर ऑप्शन है compare to all the other stocks जो अवेलेबल हैं। आप Trade Brains portal पे जा सकते हो, वहाँ पे हमने सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की हुई है ब्लू चिप कंपनीज की। एंड थर्ड एंड फाइनल, आपको बहुत ही ज़्यादा एजुकेशन की ज़रूरत है। ये तो जस्ट स्टार्ट है, अभी आपने जस्ट बेसिक सीखा है, बट इसके बाद आपको इन डेप्थ फंडामेंटल एनालिसिस करना आना चाहिए अगर आपको प्रॉफिट्स कमाना है share market में। So that's all for today. I hope it was useful to you. अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ हमें लाइक कर दीजिए और Trade Brains को सब्सक्राइब कीजिए for more interesting stock market videos. Thank you. This is Kritesh signing off.